तो hey guys, welcome back in our new video. तो गाइस हमने स्टार्ट करी थी, जैसे कि आपको सबको पता है medicinal chemistry चल रही थी हमारी, तो यूनिट थ्री कर रहे थे हम इसकी। तो यूनिट थ्री में भी हमने कल वाली वीडियो लेक्चर तक यहाँ तक parasympathomimetic agents तक यहाँ पर कंप्लीट करा दिया था, इसका सार भी समझ लिया था। आज हम इसका देखने वाले हैं parasympathomimetic agents का क्लासिफिकेशन और कुछ ड्रग्स की Synthesis वगैरह भी देखेंगे, ठीक है। जैसे carbachol पर स्टार लगाया इसकी देखेंगे, neostigmine पर लगाया इसकी देखेंगे और देखेंगे, ठीक है। क्लासिफिकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है तो क्लासिफिकेशन को सबसे पहले करते हैं। देखो क्लासिफिकेशन में कुछ नहीं है, जैसे आपके सिलेबस में दिया है सेम वही क्लासिफिकेशन है। पैरासिम्पैथोमाइमेटिक में तीन क्लास हैं, direct acting agent, indirect acting या जिसको हम कोलिनरेज cholinesterase इनहिबिटर भी बोलते हैं, फिर cholinesterase reactivator. तो तीन क्लास दी गई हैं, तीन क्लास ही यहाँ पर मैंने दी गई हैं, ठीक है। तो पहली है डायरेक्ट एक्टिंग ड्रग, जिसमें आती है हमारी acetylcholine, carbachol, bethanechol, methacholine, pilocarpine. Indirect choline indirect acting agent भी बोलते हैं या इनको हम cholinesterase इनहिबिटर भी बोल सकते हैं। ये हमारे सिलेबस में दो टाइप के दिए गई हैं, तो दो टाइप से ही हम पढ़ेंगे। रिवर्सिबल में आते हैं, दो टाइप होता है, रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल। रिवर्सिबल में आते हैं हमारी physostigmine, neostigmine, pyridostigmine, edrophonium chloride, tacrine hydrochloride और एम्बिनो एम्बिनोनियम क्लोराइड। इरिवर्सिबल में हमारी चार है, आइसोफ्लूरोफेट, एक्थोफाइफेट आयोडाइड, पैराथायोन और मेराथायोन। और थर्ड कैटेगरी, लास्ट कैटेगरी एक ड्रग दी गई है हमारे कोर्स में, cholinesterase reactivator, जिसमें प्रेलिडॉक्सिन क्लोराइड एक ड्रग हमारी दी गई है। तो चलिए देखते हैं सारी ड्रग्स को आज। तो फर्स्ट हम स्टार्ट करेंगे direct acting drug. Direct acting drug यानी कि वही जो डायरेक्ट एक्ट करती है हमारे रिसेप्टर पे जाकर और उसकी एक्टिविटी को इंक्रीज कर देती है। आपको पता था, पिछली बार मैंने बताया था। इसकी ड्रग देखो, ड्रग मैंने आपको बताया हुआ है, जो जिस पे स्टार लगाया है सिर्फ और सिर्फ उसी को पढ़ना और बाकी की ड्रग्स को मत पढ़ना। बस क्लासिफिकेशन तो देखो याद करना पड़ेगा। तो जैसे क्लासिफिकेशन मान लो आपको याद हो गया, पूरा क्लासिफिकेशन आपको याद रहेगा। जैसे अभी समझाता हूँ, चलो मैं एक बार दोबारा, पूरा क्लासिफिकेशन आपको याद हो गया। अब ड्रग आ जाती है दो नंबर में, कौन सी, ये बिथानिकोल। बिथानिकोल ड्रग आ गई, मान लो आपकी आ गई, चलो ठीक है। तो आपको जैसे मैंने बताया कि कुछ याद नहीं है, तो अगर मान लो बिथानिकोल का मोड ऑफ एक्शन पूछा तो आप उसमें मोड ऑफ एक्शन में एसिटाइल कोलिन का या carbachol का अभी समझाऊंगा तो वो लिख के आ जाओगे ना, तो भी नंबर आपको फुल मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये जो पांचों ड्रग होने वाली है ना direct acting same mechanism of action होने वाला है पांचों ड्रग का, ठीक है। ऐसे ही जो इनडायरेक्ट cholinesterase इनहिबिटर में ड्रग है, रिवर्सिबल वाले का सेम मोड ऑफ एक्शन है, इरिवर्सिबल वाले का सेम मोड ऑफ एक्शन है और इसका अलग मॉडिफिकेशन है। तो सबका मतलब एक ही तरह, जो एक कैटेगरी, एक कैटेगरी की ड्रग है, सबका मोड ऑफ एक्शन सेम ही होगा, सबका मैकेनिज्म सेम ही होगा, यूजेस भी सेम ही होते हैं ज़्यादातर, ठीक है।
अब देखो एसिटाइल कोलिन की बात है, एसिटाइल कोलिन तो पीछे बाईस की बायोसिंथेसिस ही देखी हमने, तो इसकी भी आप लिख सकते हो। यहाँ पर इसका फॉर्मूला आपको पता ही है, पीछे देख के ही आ रहे हैं, कल वाली वीडियो में कितनी बार देखा है। Mode of action direct acting cholinergic drug है हमारा, पावरफुल है, but is action is destroyed by cholinesterase. यहाँ पर देखा था ना हमने पीछे की कैटाबॉलिज्म जब देखा था हमने, कोलिन स्टरेज इसका डिस्ट्रक्ट कर रहा था, कोलिन स्टरेज इसको ब्रेक डाउन कर दे रहा था, तो यहाँ पर इसका एक्शन को ये कम कर देता है कोलिन स्टरेज, बट एक डायरेक्ट एक्टिंग कोलिनर्जिक ड्रग है ये, ठीक है। यूजेज इसका, यूजेज वाइडली यूज होता है हमारे आई ड्रॉप में to cause miosis during surgery and recovery. Recovery और सर्जरी के द्वारा मायोसिस करने के लिए हम इस आई ड्रॉप में यूज़ करते हैं। वैसोडाइलेटर है एक हमारा, कार्डियक डिप्रेसेंट है एक हमारा। अब देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग है इसमें carbachol. यहाँ पर आप देख सकते हो सिलेबस में अपने carbachol, carbachol पे स्टार लगा हुआ है तो इसकी हमको Synthesis देखनी पड़ेगी। देखो जब हमने इसका सार पढ़ा था parasympathomimetic का, तो वहाँ पर हमने एक चीज़ देखी थी, कार्बामेट ग्रुप जब हमने लगाया था एक ड्रग आई थी, तो वो ड्रग जो थी ना वो carbachol थी, मैंने कल भी बताया था आपको। तो यहाँ पर हमने कार्बामेट ग्रुप लगा दिया बस, N H two C O, बस ये कार्बामेट ग्रुप आ गया। बाकी सारा देखो एसिटाइल कोलिन की तरह ही है, यहाँ पर एसिटाइल कोलिन की तरह ही है। तो ये जो सारे स्ट्रक्चर है ना, सारी ड्रग के स्ट्रक्चर, ये सारे के सारे एसिटाइल कोलिन के स्ट्रक्चर से ही आपको मिलते जुलते मिलेंगे, सिर्फ छोटे छोटे चेंजेस होंगे। अब इसकी देखते हैं चलो Synthesis किसकी, carbachol की। तो यहाँ पर हम लेंगे एक कंपाउंड कोलिन क्लोराइड। तो कोलिन मैंने उस वाले बायोसिंथेसिस जब पढ़ी थी वहाँ पे भी आपने देखा था कोलिन आया था, तो कोलिन क्लोराइड, क्लोराइड मतलब सी एल और एल हो गया बस। इसकी रिएक्शन होगी किसकी प्रेजेंस में, C O C L two, phosgene और फॉस्जीन यहाँ पर रहेगा मौजूद। तो यहाँ पर एक इंटरमीडिएट फॉर्म बनेगा, मतलब सी ओ सी एल टू यहाँ पर C L C O O C S two, ठीक है। ये जो पूरा है ना ये आके इससे ही जुड़ जाएगा, तो यहाँ पर हमारा ये इंटरमीडिएट फॉर्म होगा। फिर इसकी हम फर्दर रिएक्शन करा देंगे एन एच फोर ओ एच से, तो यहाँ पर क्या होगा N H four C L, तो यहाँ पर N H four C L बाहर निकल जाएगा, ठीक है। सॉरी यहाँ पर एच सी एल निकलेगा, एन एच फोर में एन एच टू यहाँ पर आके जुड़ जाएगा, ठीक है। एन एच टू यहाँ पर आके जुड़ गया, सी ओ ओ ये रहा सी ओ और सी एच टू पूरा सेम रहेगा एज इट इज़, ठीक है। ये Synthesis आपको थोड़ी रटनी ही पड़ेगी, ऐसे याद नहीं होगी, या फिर चार पांच बार आप लिख के देख लो, छठी सातवीं बार आपको खुद पे खुद याद हो जाएगी फिर, ठीक है। तो इतनी सारी रिएक्शन है यार, रटनी तो पड़ेंगी ही। तो carbachol हमारा बन गया। अब इसका मोड ऑफ एक्शन देख लो, मोड ऑफ एक्शन वही बाइंड होता है हमारे दोनों मस्करेनिक और निकोटिनिक रिसेप्टर पे। It is not active inactivated by cholinesterase, so it action more prolong than acetylcholine. तो जैसे हमने बताया था कोलिनेस्टरेज सिर्फ और सिर्फ एसिटाइल कोलिन को ही इनएक्टिव करता है, और अगर देखो कोलिनेस्टरेज इसको इनएक्टिव नहीं करेगा carbachol को, तो इसका ज़्यादा एक्शन होगा किससे, एसिटाइल कोलिन से ज़्यादा। यूजेज हमारे वही जो क्रोनिक ग्लोकोमा होता है, आई डी सी जो होती है ग्लोकोमा वगैरह, उसमें give intraocularly to produce miosis in ocular surgery and to reduce post operative reacts. मैंने आपको एसिटाइल कोलिन में बताया, मायोसिस में यूज़ होता है, पोस्ट सर्जरी वगैरह में यूज़ होता है, तो सबका use is mode of action same ही होने वाले हैं, ठीक है। ऐसे ही बेथानेकॉल होने वाला है, मोड ऑफ एक्शन सेम ही है हमारा।
पूरा वही है, मस्करेनिक रिसेप्टर वगैरह पर बाइंड होता है। आ, फिर मिथाकोलिन, ये भी हमारा वही है, यहाँ पर लिखा है ना it has muscarinic action of acetylcholine, same वही है। पिलोकार्पिन, ये भी हमारा वही ड्रग होने वाली है। नोट्स मैंने दे रखे हैं तो आप इसको पढ़ लेना, व्हाट्सअप पर मैंने दिए हुए हैं। अब सेकंड कैटेगरी हम देखते हैं, इसमें indirect acting agent. Indirect acting agent जिसको हम कोलिन, कोलिन ईस्टरेज ये भी कह रहे थे, also known as anti cholinesterase, इनको हम बोलते थे एंटी कोलिन ईस्टरेज, ठीक है। तो इनडायरेक्ट को हम बोलेंगे अब these are those drug which does not directly act on this receptor but inhibit the hydrolysis of acetylcholine by acetyl acetylcholinesterase and hence increase the life of acetylcholine, so acetylcholine give more action. देखो ये इनडायरेक्ट एक्टिंग ड्रग होती है, तो एंटी कोलिन ईस्टरेज यानी कि कोलिन ईस्टरेज को जो ब्लॉक कर रही है ड्रग वो हमारी होती थी इनडायरेक्ट एक्टिंग एजेंट, ठीक है। तो देखो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, आप फिर कंफ्यूज हो गए इसमें। देखो यहाँ पर सिलेबस में यहाँ पर इनडायरेक्ट एक्टिंग या कोलिन, कोलिन ईस्टरेज इनहिबिटर, तो कोलिन, कोलिन ईस्टरेज को जो इनहिबिट कर रही है उनको तो बोल रहे हैं कोलिन ईस्टरेज इनहिबिटर। और यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, एंटी कोलिन ईस्टरेज, यानी कि जो कोलिन ईस्टरेज के अपोजिट काम कर रही है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, दोनों चीज़ एक ही है। तो ये हमारी ड्रग क्या करती है, देखो आपको पता है कोलिन ईस्टरेज जो एक एंजाइम है वो हमारा, वो हमारे एसिटाइल कोलिन का काम में बाधा डालता है, उसको तोड़ता है, उसको रोकता है, ठीक है। तो क्या वो हम ड्रग ऐसी दे दें कि वो एस्ट-, वो जो कोलिन ईस्टरेज है वही आए ना, वही काम ही ना करे, वो बंद ही हो जाए, उसको हम चालू होने ही ना दें। तो ये ड्रग वही है, उसको रोक देंगे कोलिन ईस्टरेज को, तो कोलिन ईस्टरेज रुक जाएगा, तो हमारे एसिटाइल कोलिन अपना काम कंटिन्यू करता रहेगा, उसमें कोई बाधा नहीं आएगी फिर, ठीक है। ये भी हमारे दो टाइप के थे। फर्स्ट है हमारा इसमें रिवर्सिबल इनहिबिटर, तो these are those drug which bind reversibly to the acetylcholinesterase enzyme. तो ये हमारा रिवर्सिबल बाइंड होता है। रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल में दो ही डिफरेंस है। रिवर्सिबल वाला अपना थोड़े टाइम एक्शन दिखाता है, फिर से हट जाता है उससे बाइंड होके, और इरिवर्सिबल वाला, इरिवर्सिबल वाला वहाँ पर पूरे लॉन्ग टाइम तक बाइंड रहता है उससे, ठीक है। पढ़ लेना आप, वही लिखा हुआ है। अब इसमें देखो ड्रग कौन कौन सी है वो देखो। इनडायरेक्ट में ये हमारी ड्रग इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है neostigmine. neostigmine की हमको Synthesis देखनी है, वही डायरेक्ट देखते हैं अब इसमें। और ड्रग का आपको कुछ नहीं देखना, बस इसमें क्लासिफिकेशन आपको याद करना है अच्छे से, ठीक है। neostigmine पे आ जाते हैं हम डायरेक्ट। तो neostigmine का आप देख लो फॉर्मूला, ये स्ट्रक्चर देख सकते हो, phenyl ring N C H three C H three C H three. देखो ये पूरा हर किसी में रहेगा, टेंशन मत लो, हर किसी में आएगा। O C O N C H three C H three, ये इसका फॉर्मूला हो गया, स्ट्रक्चर हो गया। अब इसके Synthesis देख लो। Synthesis में कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक दो स्टेप की रिएक्शन है। फर्स्ट हम लेंगे three dimethyl aminophenol, three dimethyl aminophenol. देखो थ्री पोजीशन पर डाई मिथाइल है, अमाइनो यानी कि अमाइन ग्रुप से जुड़ा है, और अमीनोफिनॉल पूरा ये फिनॉल है, C six H five O H, ये तो फिनॉल हो गया, एन अमाइनोफिनॉल हो गया, और थ्री डी डाई मिथाइल यानी कि दो थ्री थ्री पोजीशन पर दो हमारे मिथाइल ग्रुप जुड़े हैं, ठीक है, नाम आपके समझ में आ गया। सेकंड है डाई मिथाइल कार्बोमिल क्लोराइड, तो दो मिथाइल ग्रुप है, कार्बोनिल क्लोराइड इसको पूरे को बोलते हैं हम, तो डाई मिथाइल कार्बोमिल क्लोराइड, इसकी हम रिएक्शन कराएंगे, दोनों का एडिशन हो जाएगा यहाँ पर सिंपल। तो क्या बनेगा, पूरा ये तो सेम रहेगा, ये आके इससे जुड़ जाएगा, ये सी एल और एच मिलके एच सी एल के रूप में बाहर निकल जाएंगे, ओ से आके सी एस से जुड़ जाएगा, O C O N C S three C S three. इसकी रिएक्शन फिर हम C S three B R से करा देंगे। देखो सिंथेसिस के लिए आपको याद करनी पड़ेगी इसके स्ट्रक्चर। अब स्ट्रक्चर याद होगी, मान लो यहाँ पर है, अब आपको स्ट्रक्चर याद है तो आपको क्या लगेगा कि बस यहाँ कमी है एक सी एस थ्री की है, तो आप सी एस थ्री लाने का सोचेंगे तो यहाँ से C S three B R के साथ रिएक्शन कराएंगे, सी एस थ्री एक इसके साथ आ जाएगा और एक एच बी आर निकल के एच बी आर बाहर निकल जाएगा, पूरा हमारा neostigmine आ गया, ठीक है। मोड ऑफ एक्शन इसका क्या है, इन डायरेक्ट इनडायरेक्टली स्टिमुलेट करता है हमारे मस्करिनिक और निकोटिनिक रिसेप्टर को। कैसे कैसे किया, जो हमारा कोलिन, ये कोलिन स्टरेज है इस पे जाके बाइंड होता है ये, और रिवर्सिबल बाइंड होता है और इसकी एक्टिविटी को कम कर देता है, ठीक है। यूजेज इसके माइस्थीनिया ग्रेविस जो डिसीज़ है उसमें यूज़ होता है और ग्लोकोमा में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। जो इसकी और कैटेगरी की ड्रग है वो इसका सेम मोड ऑफ एक्शन वगैरह सब सेम रहेगा, जैसे पायरिडोस्टिग्मिन हो गया, फाइसोस्टिग्मिन हो गया, इड्रोफोनियम क्लोराइड हो गया, टैक्रीन हाइड्रोक्लोराइड। देखो यहाँ पर सेम वही सबका सेम ही लिखा हुआ है, ठीक है, और एमोनियम क्लोराइड। अब समझते हैं सेकंड जो इसका टाइप था वो था इरिवर्सिबल इनहिबिटर। तो यहाँ पर वही बात है, जो ये ऐसी ड्रग है जो इरिवर्सिबल इनएक्टिवेशन करती है हमारी एसिटाइल कोलिनेस्टरेज एंजाइम का, ठीक है। जो कोलिनेस्टरेज एंजाइम था उसको हम एसिटाइल कोलिनेस्टरेज भी बोल देते ना, तो वही ये हमारी ड्रग इरिवर्सिबल उससे बाइंड होती है कोवेलेंट बॉन्ड के द्वारा। अब इसमें कौन सी ड्रग हमको पढ़नी है वो देख लेते हैं सिलेबस में ज़रा। इसमें हमको पढ़नी है, देखो वैसे इस इस वाले में ना कोई सी भी ड्रग पे स्टार नहीं लगा हुआ, तो एक मैं ड्रग आपको एग्जांपल के लिए बता देता हूँ। जैसे आइसोफ्लोरोफेट है, स्ट्रक्चर आप देख भी सकते हो नहीं भी। मोड ऑफ एक्शन क्या होने वाला है, इरिवर्सिबल इनएक्टिवेशन होगा एस्टाइल एस्टाइल कोलिनेस्टरेज का, और यूज is miotic agent है, ट्रीटमेंट हमारे ग्लूकोमा के लिए। देखो जितनी भी ये ड्रग है ना, आपको बस क्लासिफिकेशन याद करना है। क्लासिफिकेशन एक बार याद हो गया तो अब आप सोच जाओगे। जैसे मैं आप देखो फिर से एक बार अच्छे से बता देता हूँ। देखो मान लो इनडायरेक्ट cholinesterase inhibitor है, अब इसमें हमारा आया इरिवर्सिबल में ये पैराथायोनोन, पैराथायोनोन का मोड ऑफ एक्शन पूछता है पेपर में, तो आप क्या करोगे, आपको याद है कि हाँ भाई ये हमने क्लासिफिकेशन में याद करा था इनडायरेक्ट cholinesterase इनहिबिटर में ये इरिवर्सिबल की कैटेगरी में आता है, तो वहीं से आप डायरेक्ट लिख सकते हो कि पैराथायोनोन एक्ट एज इरिवर्सिबल, ठीक है, एक पॉइंट हो गया, इरिवर्सिबल एक्ट करता है और ये इनडायरेक्टली इनहिबिट करता है कोलिनेस्टरेज एंजाइम को, बस सिंपल हो गया। यही आपको याद करना है, आपको बस कैटेगरी देखनी है, ठीक है।
ये सारी ड्रग अब सेम होंगी, ये ये जितनी भी ये चार ड्रग हैं सबका सेम होगा। अब लास्ट बचती है हमारी ये कोलिन स्टरेज रीएक्टिवेटर, इसको और देख लेते हैं। देखो थर्ड हमारा बचता है इसमें कोलिन स्टरेज रीएक्टिवेटर, यानी कि these are those drug which cause reactivation of cholinesterase enzyme. These are mainly used in the treatment of by poisoning by organophosphates, sulfonates and acetyl cholinesterase inhibitor. देखो जो हम ड्रग दे रहे थे अभी एसिटाइल कोलिन स्टरेज, यानी कि जो कोलिन स्टरेज को इनहिबिट कर रही थी, तो उनके द्वारा ना कभी कभी पॉइजनिंग वगैरह हो जाती है, कुछ हमारे अंदर फॉस्फेट सल्फेट्स होते हैं उनके द्वारा पॉइजनिंग हो जाती है। तो ये कोलिन स्टरेज रिएक्टिवेटर वही ड्रग होती है जो दोबारा से रिएक्टिवेट करते थे कोलिन स्टरेज को, ठीक है। एग्जाम्पल इसमें हमारा था सिर्फ सिर्फ एक ड्रग दी गई सिलेबस में, प्रालिडॉक्सिम क्लोराइड। स्ट्रक्चर आप देख सकते हो, मोड ऑफ एक्शन आप देख लो। It reactivate the enzyme by binding of the anionic site of enzyme and displace the phosphate from the serine residue. तो यहाँ पर सिंपल ये क्या करता है, बाइंडिंग डायरेक्ट जाके बाइंड करता है एनायनिक साइट पर और वहाँ से डिस्प्लेस कर देता है जितना भी फॉस्फेट वगैरह वहाँ पर सेरिन में जुड़ा हुआ हो, ठीक है। यूजेस इसके ट्रीटमेंट में जो भाई पॉइजनिंग वगैरह के ऑर्गेनिक फास्फोरस को कंपाउंड के द्वारा जो पॉइजनिंग हो जाती है हमारी बॉडी में उसको ट्रीट करता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, कल हम ख़त्म कर देंगे इस यूनिट को जो कि लास्ट हमारा बचता है इसमें सिर्फ कोलिनर्जिक ब्लॉकिंग एजेंट, ये हम लास्ट कल पढ़ देंगे, ठीक है। तो आई होप आपके वीडियो लेक्चर समझ में आया होगा। जैसे ड्रग्स मैंने बताई हैं ऐसे ही पढ़ना। तो कल मिलते हैं नई वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।